हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग एवरीवन। कल आपने वर्ड्स किए थे ए और ई के, तो पहले ये वर्ड्स का रिवीजन करते हैं। B A T bat, C A T cat, H A T hat, P E N pen, T E N ten, H E N hen. फिर से B A T bat, C A T cat, H A T hat, P E N pen, T E N ten and H E N hen. ठीक है, अब हम यहाँ देख सकते हैं ए और ई के वर्ड्स कर लिए। अभी हमें किसके वर्ड्स करने हैं? आई ओ एंड you के। ठीक है, तो अभी हम करते हैं आई के वर्ड्स। आ जाइए नेक्स्ट पेज में, आज की डेट लिखिए टू टू ट्वेंटी टू और आई के वर्ड्स हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लिखते हैं P I N pin, P I N pin. आप स्क्रीन में देख सकते हो, ये जो पिक्चर है वो है पिन का। आप स्कूल में आए ही हो, स्कूल में एक ब्लैक बोर्ड जो है उसके पास एक सॉफ्ट बोर्ड है जिसमें सारे चार्ट्स टाइम टेबल्स लगाए हुए होते हैं। तो वो किससे लगे हुए हैं? ऐसी पिन से। तो इसका स्पेलिंग है पी आई एन पिन। ठीक है, नेक्स्ट आपको लिखना है B I N bin, B I N bin. Bin means कचरा पेटी जिसमें हम डस्ट ना डालते हैं। स्कूल में भी है, हमारे घर में भी रहता है बिन, जिसमें हम घर की सफाई करके कचरा जिसमें डालते हैं वो होता है डस्टबिन, जिसे कूड़ादान कहते हैं। ठीक है, तो ये है बिन। इसका स्पेलिंग क्या आएगा? बी आई एन बिन। ठीक है, तो आपको लिखना है B I N bin. I N pin, B I N bin. अभी हम लिखेंगे T I N tin. Tin मतलब डिब्बा। टिन मतलब डिब्बा। आप लंच बॉक्स में डिब्बा लेके जाते हो, है ना? और टिन, पेप्सी, कोका कोला, इनके भी टिन आते हैं। फिर कुछ चीज़ें हम मार्केट से ख़रीदते हैं, जैसे मकाई, जो एक डिब्बे में बंद होता है। फिर मटर, घी, वो सब टिन में आते हैं, डिब्बे में आते हैं। ठीक है? तो ये डिब्बे को हम क्या बोलेंगे? T I N tin. Okay, चलो अब सारे आई के स्पेलिंग्स एक बार रीड कर लेते हैं। P I N pin. आप स्क्रीन में पिक्चर देख सकते हो। ये है पोट। पोट मतलब मटका, पोट मतलब गमला। बहुत सारे पोट है। फ्लावर पोट होता है, पानी के लिए जो मटका रखते हैं इसे पोट कहते हैं। तो इसका स्पेलिंग है P O T, pot. Next लिखिए H O T, hot. H O T, hot. Hot मतलब गरम। देखिए यहाँ पे कप में चाय है और चाय कैसी है? गरम, इससे धुआं निकल रहा है, है ना? तो ये हॉट टी, क्या बोलेंगे? हॉट टी। ये क्या है? हॉट टी, जिसका स्पेलिंग होता है H O T. P O T pot, H O T hot. आगे हम लिखेंगे third spelling C O T coat. C O T coat.
आप पिक्चर में देख सकते हो, ये है कोट। सोने के लिए जो खटिया होती है उसे कोट कहते हैं, जिसका स्पेलिंग होता है सी ओ टी कोट। क्या होता है spelling? C O T cot. एक बार आई और ई के स्पेलिंग्स हम याद रख लेते हैं। P I N pin, B I N bin, T I N tin, P O T pot, H O T hot, C O T cot. अभी हमने ओ के स्पेलिंग्स किए, कल ए और ई के किए थे, आज आई ओ के किए। अभी हम करेंगे यू के स्पेलिंग्स। तो सबसे पहले वर्ड आप लिखेंगे यू का जे यू जी जग। क्या लिखेंगे आप सबसे पहले? जे यू जी जग। स्क्रीन पे आप देख सकते हो जग का पिक्चर है, जो बड़ा सा एक बर्तन होता है जिसमें हम जूस, चाय, कॉफ़ी वो सब रखते हैं, फिर छोटे-छोटे कप या मग में सर्व करते हैं। तो ये है जे यू जी जग। ये क्या है? जे यू जी जग। ठीक है, जग के बाद हम लिखेंगे M U G mug, M U G mug. Screen पे आप पिक्चर देख सकते हो, ये है एम यू जी मग। आगे जो हमने जग किया जिसमें हम चाय या जूस बना के रखते हैं, फिर पीने के लिए हम जो सर्व करते हैं जिसमें वो होता है छोटा सा एक मग, जिसका स्पेलिंग होता है M you ji mug. J U G jug, M U G mug और लास्ट में लिखेंगे हम B U G bug, B U G bug.
ये है बग। आप स्क्रीन में देख सकते हो बग। ये लेडी बर्ड है, इसे बग बोलते हैं। जो छोटे छोटे कीटाणु होते हैं, छोटे छोटे जो हमारे आसपास हम देख सकते हैं, खटमल है, लेडी बर्ड है, वो उसे सब, वो सब जो इंसेक्ट है उसे हम बग कहते हैं। हाँ, तो इसका स्पेलिंग है बी यू जी, बग। अभी हम सारे स्पेलिंग एक बार रिवाइज कर लेते हैं। P I N pin, B I N bin, T I N tin, P O T pot, H O T hot, C O T coat, J U G jug, M U G mug, B U G bug. ठीक है, तो ये आपको आपकी बुक में अच्छी हैंडराइटिंग से लिखना है। ठीक है।